Hello guys, welcome to current affairs for UPSC, PSC, IAS. Guys, अगर आप UPSC civil services की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी स्टेट civil services Examination की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल सही जगह पर आप आए हैं। यहाँ पर सभी सोर्सेस से news को कवर किया जाता है, जैसे कि the Hindu, Indian Express, Times of India, Live Mint जैसे जो न्यूज़पेपर्स होते हैं उनकी news को कवर किया जाता है। pib की रिपोर्ट्स को डिस्कस करते हैं, राज्यसभा टेलीविजन में जो भी इंपॉर्टेंट डिबेट्स डिस्कशन आती हैं उनको lecture के दौरान कवर किया जाता है। Even EPW, down to earth योजना जैसी जो मैगजीन्स होती हैं उनके आर्टिकल्स को भी कवर करते हैं। तो आप डेली रेगुलर अगर क्लासेस को अटेंड करेंगे, रिलीजियसली क्लासेस को फॉलो करेंगे तो आपको 100% गारंटी सक्सेस मिलेगी और आपका 100% गारंटी सिलेक्शन होगा। और 100% गारंटी सिलेक्शन का बाकायदा प्रूफ दिया जाता है, नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको प्रूफ्स मिल जाएंगे। आप चेक कर सकते हैं कि previous year civil services examination में हमने जो टॉपिक्स कवर कराए थे उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस बने हैं। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो। इवन हम लोग काफी सारे हाई क्वालिटी जनरल स्टडीज के कोर्सेज भी ऑफर करते हैं, तो आने वाली स्लाइड्स में आपको कोर्सेज की डिटेल्स भी मिल जाएगी और हमारे दूसरे चैनल्स की इंफॉर्मेशन भी आपको प्रोवाइड करा, करा दी जाएगी आने वाले स्लाइड्स में। और गाइज नीचे डिस्क्रिप्शन पर टेलीग्राम के चैनल की लिंक भी आपको मिल जाएगी, आप उस चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस डिस्कशन ग्रुप भी है जहां पर काफी सारे civil services के एस्पिरेंट्स मौजूद हैं जो कि डेली बेसिस पर, अ, अपने जो भी डाउट्स वगैरह जो होते हैं उनको डिस्कस करते हैं, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो फुल फोकस के साथ स्टार्ट करते हैं Current Affairs की क्लास को। बट बिफोर that ये कुछ कोर्सेज की डिटेल्स और हमारे चैनल्स की डिटेल्स हैं।
हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है नमन और आप देखना शुरू कर चुके हैं current affairs for UPSC, PSC, IAS YouTube channel. First of all good morning to all of you. आज है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल और आज के जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन आंसर होने वाले हैं उन सभी के बारे में हम इस lecture में डिस्कस करेंगे। आप किसी भी स्टेट पीसीएस एग्जाम के Prepration कर रहे हो या किसी अन्य गवर्नमेंट एग्जाम के Prepration कर रहे हो, ये lecture आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। तो lecture को एंड तक देखते रहिएगा और जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन बने उनसे रिलेटेड मैं आपसे जो भी क्वेश्चन करूंगा उनका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। क्लियर है? बिना देर करते हुए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले डेली इन्फॉर्मेशन में मैं आपको बता देता हूं कि अगर आप इस पीडीएफ का पेड पैकेज परचेज करना चाहते हैं तो मात्र हंड्रेड रुपीज़ की कॉस्ट में ये पीडीएफ का पेड पैकेज आपको अवेलेबल करवा दिया जाएगा, जिसके अंदर डेली लेक्चर्स की PDF, notes, weekly compilation PDF, उसके अलावा मंथली मैगजीन और इसके अलावा एक और करंट का lecture होता है इस चैनल में, उसकी भी पीडीएफ आपको इसी हंड्रेड रुपीज़ की कॉस्ट के अंदर आपको अवेलेबल करवा दी जाएगी। इसके अलावा एमसीक्यू का पीडीएफ मंथली पैकेज परचेस करना चाहते हैं तो फिफ्टी रुपीज़ की कॉस्ट में वो भी आपको अवेलेबल करवा दिया जाएगा।
ऑफर अवेल करना चाहते हैं, ऑफर भी अवेलेबल है। और ये कैसे सब कुछ ज्वाइन करना है तो ये सारे स्टेप्स यहाँ पे लिखे हैं। अगर आपको कोई डाउट होता है या कोई प्रॉब्लम होती है इस पैकेज को ज्वाइन करने में तो nine seven one three two eight two eight three eight के अंदर आपको मैसेज करना है। सारी इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ प्रोवाइड करवा दी जाएगी। कॉल मत करिएगा, रिस्पॉन्स नहीं किया जाएगा। मैसेज करिए, आपका रिप्लाई आपको विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर मिल जाएगा। क्लियर है? शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले ये कल का आपका होमवर्क का क्वेश्चन था। Recently Odisha first case of harlequin ichthyosis reported in which district? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गंजम डिस्ट्रिक्ट। ठीक है, चलिए और आज के पहले क्वेश्चन से हम स्टार्टिंग करते हैं। पहला question, in the recently published Chandler good government index 2021 which of the following has India's rank? India की रैंक पूछ रहा है आपसे, तो इंडिया की रैंक ऑप्शन नंबर सी 49th हो जाएगी। ओके, तो इंडिया की रैंक क्या हो जाएगी? इंडिया की रैंक 49th हो जाएगी। और नाइनटीथ रैंक किसकी है? तो ये पाकिस्तान की है। 72 जो, सॉरी सेवेंटी फोर्थ रैंक है जो ये है आपकी श्रीलंका की। और यहाँ पे नाइन्टी सेकेंड रैंक है आपकी नेपाल की। तो यहाँ पे सारी रैंक आपको अवेलेबल करवा दी। फोर्टी नाइन्थ रैंक है गुड गवर्नेंस आपके चैंडलर गुड गवर्नेंस इंडेक्स के अंदर, ठीक है, इंडिया की। ओके, अब इससे रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन हम देख लेते हैं। अगर आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि ये किसके द्वारा जारी किया जाता है तो चैंडलर इंस्टीट्यूट ऑफ गवर्नेंस है, इसके द्वारा ये जारी किया जाता है और जिसका हेडक्वार्टर सिंगापुर के अंदर है। The index is prepared based on seven pillars, namely leaders and foresight, strong institution, robust law and policies, attractive market place, financial stewardship, helping people rise, global influence and reputation. तो इन जितने भी ये पिलर्स हैं, ये सात पिलर्स हैं, इनके आधार पर इस इंडेक्स का जो है वो निर्माण किया जाता है, इस इंडेक्स को प्रिपेयर किया जाता है। और यहाँ पे 104 देशों की रैंकिंग जो है वो करी जाती है, जिसके अंदर इस बार इंडिया की रैंक कितनी है, 49 है। ठीक है, फिनलैंड ने यहाँ टॉप किया, उसके अलावा नॉर्वे, स्विट्जरलैंड, सिंगापुर और नीदरलैंड, डेनमार्क वगैरह भी हैं। पाकिस्तान की मैंने आपको नाइन्टीथ रैंक बताई, श्रीलंका की सेवेंटी फोर्थ और नेपाल की नाइन्टी सेकेंड। इसके अलावा ब्रिक्स कंट्रीज की देखें तो चाइना की रैंक ब्रिक्स कंट्रीज के अंदर 140 है, ब्राजील की रैंक 67 है, रशिया की 48 है और साउथ अफ्रीका की सेवेंटीथ रैंक है। ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया था BRICS countries Brazil, Russia, India, China, South Africa, तो उस हिसाब से सारी रैंकिंग मैंने आपको यहाँ अवेलेबल करवा दी है। ठीक है, तो अगर आपका पहला क्वेश्चन बन जाता है इस लेक्चर से रिलेटेड, आज का आज का पहला क्वेश्चन कि गुड गवर्नेंस डे किस दिन मनाया जाता है भारत के अंदर, तो ये आपको आंसर करना है कमेंट सेक्शन में। ठीक है, क्लियर है सारी चीजें। नेक्स्ट क्वेश्चन चलें, ये रहा आपका next question. Which institute has recently release its trends in the in world military expenditure report? हाल ही में किस संस्थान ने अपनी trends in world military expenditure report जारी की?
ये जो संस्था है इसके बारे में जो मैं आपको बताऊंगा, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा सिपरी। ठीक है, ये सिपरी संस्था ये हर साल रिपोर्ट जारी करती है कि किस कंट्री ने कितना एक्सपेंडिचर, कितना खर्च किया अपनी सेना के ऊपर और सेना के जो भी इक्विपमेंट वगैरह होगा, या मतलब जितना भी सेना के ऊपर टोटल खर्च होता है उसका आंकड़ा कौन देता है, ये सिपरी संस्थान देती है। ठीक है, सिपरी का full form Stockholm International Peace Research Institute, ये जो है वो आंकड़ा देती है इसका। और इसी ने हाल ही में जो ये रिपोर्ट जारी की है जिसके हिसाब से टॉप थ्री कंट्रीज की बात करें जो कि एक्सपेंडिचर करती हैं ग्लोबली मिलिट्री के अंदर सबसे ज़्यादा, तो वो हैं आपकी यूएस, चाइना और इंडिया। इंडिया जो है वो फोर्थ और फिफ्थ नंबर के आसपास चल रहा था, लेकिन अभी रिसेंटली इतना जो है एक्सपेंडिचर किया है इंडिया ने अपने मिलिट्री के ऊपर, एक तरह से आप बोल सकते हैं डिफेंस के ऊपर, कि ये जो है वो टॉप थर्ड में आ गया है, ये आपको याद रखना है। क्लियर है। 2020 की रैंकिंग की बात करें तो 2020 के अंदर 778 बिलियन यूएस डॉलर खर्च किया था यूएस ने अपनी मिलिट्री के ऊपर। वहीं चाइना की बात करें और चाइना और इंडिया ने 252 billion US dollar and 72.9 billion US dollar respectively खर्च किए थे अपने मिलिट्री सिस्टम के ऊपर, ये आपको याद रखना है। ठीक है, और the military expenditure of India has grown by 2.1%। आपको देखी, आप आ, कुछ टाइम से देख रहे होंगे कि इंडिया को मतलब बहुत सारे जो है एक्सपेंसेस खर्च किए हैं, मतलब एक्सपेंडिचर खर्च किया है एक तरह से इंडिया ने अपने डिफेंस सिस्टम के ऊपर। आप देख रहे हो विमानों की बात कर रहे हो या मिसाइल सिस्टम की बात कर रहे हो या किसी भी चीज़, डीआरडीओ कितना ज़्यादा डेवलप करा है, मतलब हर दिन एक डीआरडीओ की आपको नई news सुनने की बात मिलती है। तो ये सारे एक्सपेंडिचर भी डिफेंस के अंदर ही काउंट होंगे, ये चीज़ आपको याद रखनी है। China has grown 1.9%, the military expenditure of US has grown for 4.4%। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि मिलिट्री के ऊपर सबसे ज्यादा एक्सपेंडिचर करने वाला देश, तो वहां पे यूएस निकल के आएगा, थर्ड पे इंडिया जो है वो एग्जिस्ट करता है, ये आपको पता होना चाहिए। क्लियर है? ओके, चलें नेक्स्ट। चलिए, for how many, third question है आपका, for how many years has the RBI limit the tenure of MD and CEO of private bank. अभी हाल ही में आरबीआई ने कुछ गाइडलाइंस जारी की जिसके अंदर बहुत सारा जो है वो क्रिटिसाइज भी हो रहा है। ठीक है, तो आरबीआई ने क्या किया है, जिस निजी बैंक जो होंगे, जितने भी प्राइवेट बैंक होंगे, उनके एमडी और सीईओ यानी मैनेजिंग डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर का जो पद होता है, कार्यकाल होता है, टाइमिंग होते हैं, टाइम पीरियड जो आप बोलते हैं उसको, उसको जो है वो आ, सीमित कर दिया है, एक फिक्स कर दिया है कि हाँ इतना टाइम पीरियड होगा जिसके अंदर ये लोग काम कर सकेंगे। जैसे ही टाइम पीरियड ओवर होगा इन लोगों को रिजाइन करना पड़ेगा। उसके अलावा आरबीआई ने ये भी गाइडलाइंस जारी किया है कि अगर पंद्रह, हाँ इसका राइट आंसर पहले आप बता देता हूँ मैं, पंद्रह साल इन्होंने फिक्स किया है, किसी भी निजी बैंक का जो सीईओ होगा या एमडी होगा उसका कार्यकाल सिर्फ पंद्रह साल का होगा। अगर वो उससे ज़्यादा काम करना चाहते हैं पंद्रह साल के बाद उसको रिजाइन करना पड़ेगा, तीन साल का उसको ब्रेक मिलेगा, देन उसके बाद वो रीअपॉइंट हो सकता है उस पद पे अगर उसको रीअपॉइंट किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे ये जो है वो इनकी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, पॉलिसीज हैं, और इसके अंदर इन्होंने कहा norms not Not applicable for PSU and foreign banks. इसमें जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है और उस और फॉरेन बैंक्स है, ये जो है इस पॉलिसी के अंदर जो है वो इंक्लूड नहीं किए जाएंगे। ये चीज़ यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मोर देन 15 ईयर्स, ये यहाँ पे इन्होंने लिख दिया है। और ये भी इन्होंने कहा है कि no one can be non executive director beyond 75 years ago. तो जो 75 साल के ऊपर का है ये भी यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर दिया है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अगर आप पढ़ना चाहें तो इसको पॉज करके पढ़ लीजिए। अगर आप पीडीएफ का पेड पैकेज परचेज कर रहे हैं तो फिर आपको कोई डाउट ही नहीं, सारी चीज़ें आपको एज इट इज जिस तरह से ये पीपीटी आप देख रहे हैं एज इट इज आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी पीडीएफ, ठीक है। इसी तरह से ये सारी चीज़ें जो मैंने आपको बताई वही सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे भी लिख रखी हैं, अगर आप पढ़ना चाहें तो इसको भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे, uh, the maximum age limit of chairman and, uh, और the non executive director has been fix 75 years. तो, अ, चेयरमैन और नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर का इन्होंने कार्यकाल भी फिक्स कर दिया है कि वो 75 साल की उम्र जो है वो उसकी निर्धारित कर दी है, यहाँ पे आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ओके, क्लियर है। यहाँ पे मैंने आपको बताया था ना कि 15 ईयर्स है ना, और उस-, उसके बाद अगर रीअपॉइंट होना है तो 3 साल का उसको टाइम ड्यूरेशन छोड़ना पड़ेगा, है ना। ये सारी चीजें हैं इसके अंदर, क्लियर है। Next question, recently which country has launched robot prototype capable of catching space debris with net? तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि डेब्रिस का मतलब होता है कचरा। जैसा कि आपको पता होगा कि हर रोज यानी हर दूसरे तीसरे दिन कोई ना कोई सैटेलाइट जो है वो लॉन्च हो ही रही होती है, जो कि स्पेस में जाके एक कचरे के रूप में, अ, इकट्ठा होती जा रही है। जैसे देखिए किसी भी सैटेलाइट का एक कार्यकाल होता है कि वो कितने साल तक वर्क पे आएगी, यूज होगी, ठीक है। जैसे 4 साल 5 साल, उसके बाद क्या होता है वो वापस धरती पर नहीं आ सकती, ठीक है, क्योंकि वो स्पेस के चारों तरफ ही वहीं पर वो इकट्ठा रहती है और वो एक कूड़ा हो जाती है, एक मलबा जिसको बोलते हैं आप, और उसी को डेब्रिस बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे चाइना ने, इसका राइट आंसर हो जाएगा चाइना। और चाइना ने एक ऐसा, अ, रोबोट, अ, अ, प्रोटोटाइप जो है वो ये आप देख सकते हैं, ये इन्होंने लॉन्च किया है, जिस जो अंदर से नेट मतलब जो है वो निकालेगा और नेट से जो है वो डेब्रिस को जो है वो कैप्चर कर लेगा और वहीं पे इसको जो है वो नष्ट कर देगा। ये जो बहुत अच्छा इनिशिएटिव है और इसी के चलते, अ, जो है वो पॉल्यूशन हो रहा था अंतरिक्ष में, इसी के चलते जापान ने भी कुछ टाइम पहले जो है वो ये, अ, कहा था कि हम अब अपनी जितनी भी सैटेलाइट होंगी वो वुडन लॉन्च करेंगे, मतलब वुडन की सैटेलाइट होंगी, तो जैसे ही वो उनकी टाइमिंग खत्म हो जाएगी और वो आकर्षित होंगी ग्रेविटी के, अ, अकॉर्डिंग, तो वो वहां पर जलकर राख हो जाएंगी गर्मी की वजह से। ये सारी चीज़ें जापान ने भी कही थी, लेकिन जापान ने प्रोटोटाइप नहीं, वहां उन्होंने बोला था कि हम वुडन सैटेलाइट लॉन्च करेंगे, और यहाँ पर इन्होंने एक रोबोट का प्रोटोटाइप जो है वो लॉन्च कर दिया है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। और यहाँ पर जो है वो ये डेब्रिस जो है वो क्लियर करेंगे, ठीक है। अगर ये पूछता है कि किसके द्वारा लॉन्च की गई, तो नियो वन इसका नाम रखा गया है। Neo one, uh, robot was launch on Long March 6 rocket, तो इसको लॉन्ग, अ, मार्च 6 रॉकेट है चाइना का, उसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा। और ये यहाँ पे it was launch to observe the small celestial bodies in deep space. जो छोटे खगोलीय पिंड है उनका निरीक्षण भी करेगा वहां पर ये जाके। द इस robot will now conduct experiments to clear space debris. यहाँ पे एक्सपेरिमेंट भी किया गया है कि वो कैसे साफ करेगा, तो वहाँ पे जो है वो नेट के द्वारा ये जो है वो सारी चीज़ें कवर करेगा, कैप्चर करेगा। अगर आपसे पूछता है कि नियो वन जो है वो किसके द्वारा डेवलप किया गया है, तो ओरिजिन स्पेस नाम की कंपनी है चाइना के अंदर, उसने जो है वो इसको डेवलप किया है। ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। ओके, चलिए नेक्स्ट। हाँ तो नेक्स्ट चलने से पहले मैं आपको बता दूं कि भाई अगर आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन हेल्पफुल लगती हैं तो आप हिट कर दीजिए लाइक बटन। और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which organisation has recently announced that it will provide 4000 oxygen concentrator to India for fight against COVID nineteen? किस संगठन ने हाल ही में घोषणा की कि वह कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ाई के लिए भारत में 4000 ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर्स प्रदान करेगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका डब्ल्यू एच ओ। ठीक है, डब्ल्यू एच ओ ने क्या किया है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इन्होंने अनाउंसमेंट किया कि भाई ये जो है वो हेल्प करेंगे, 4000 ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर जो है वो इंडिया के अंदर देंगे। ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर कैसा होता है ये आप देख सकते हैं, ये मशीन होती है और इस ये करती क्या है, ये हवा से ही, यानी आपके जो आसपास की हवा होती है उसी से नाइट्रोजन जो सॉरी ऑक्सीजन जो है वो क्रिएट कर लेती है, जो कि हेल्प करती है किसी भी पेशेंट को ऑक्सीजन प्रोवाइड करवाने में। ठीक है, तो यहाँ पे इन्होंने लिख रखा है। अब इसके अलावा इंडिया ने, ये मैं बहुत दिन से कोशिश कर रहा था कि मैं आपको लाऊं कि किस किस ने कितनी कितनी हेल्प की है, लेकिन आज मैं इसको फाइनली ले ही आया हूं। तो मैं आपको यहाँ पे बताऊं कि कहाँ कहाँ किसने किसने कितनी कितनी हेल्प की है इंडिया को लेके। यूके ने कहा है कि recently sent 459 oxygen concentrators and 140 ventilators to India. UK यानी यूनाइटेड किंगडम आपका चार सौ पंचानवे ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर्स दे रहा है और इसके अलावा 140 वेंटिलेटर दे रहा है। क्लियर है। उसके अलावा आप Iron Man sorry Iron Man बोल रहा हूँ <laughs> चलिए आयर आयरलैंड को देखेंगे तो उसने अनाउंसमेंट किया कि वो प्रिपेयर करेगा 700 ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर्स इंडिया के लिए। इसके अलावा सऊदी ने जो है वो 80 टन ऑक्सीजन भेजी है, आ, मतलब देने के लिए बोला है, जिसको लेने के लिए एयरलिफ्ट करने के लिए जो है वो इंडियन एयरफोर्स जो है वो जा चुकी है। ठीक है, under the mega Vayu initiative of Amazon 8000 oxygen concentrators and 500 BiPAP machines are to be airlift from Singapore. तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि अमेजॉन क्या कर रहा है, तो अमेजॉन का जो एक इनिशिएटिव चल रहा है मेगा वायु के नाम से, उसके दौरान जो है वो आठ हजार ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर्स और 500 बिप्स मशीन जो है वो एयरलिफ्ट की जाएंगी सिंगापुर से। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ये 500 वेंटिलेटर्स देगा। इसके अलावा वन लाख जो है वो गॉगल्स देगा, five lakhs P two and nine N ninety five mask, 1 lakh pair of gloves and 20,000 face shield. ये सारी चीज़ें जो है वो ऑस्ट्रेलिया प्रोवाइड करवाएगा। यहीं यूएस की बात करें तो यूएस की news तो आपने हाल ही में सुनी भी होगी कि यूएस ने पहले जो है रॉ मटेरियल देने से मना कर दिया, जिस रॉ मटेरियल से, अ, जो है वो, अ, वैक्सीन आपकी बन रही थी, लेकिन बाद में जो है वो आपके एनएसए यानी national security adviser Ajit Doval ji की एक कॉल पे और, अ, कुछ उनकी थ्योरीज थी, उनके दौरान जो है वो अमेरिका के जो बाइडेन सरकार ने उन परमिशन दे दी कि भाई हम इसको नहीं रोकेंगे। पहले तो उनको बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया गया इस चीज़ को लेके, अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे, news मैगजीन्स पे और मीडिया पे कवर किया गया कि भाई वो, अ, यूएस फर्स्ट पॉलिसी जो है वो अपना रहे हैं, लेकिन बाद में इन्होंने जो है वो, अ, बोल दिया कि हाँ हम हेल्प करेंगे। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन निकल के आता है, according to, uh, which bank annual outlook, uh, outlook report India is likely to grow at 11%। किस बैंक की वार्षिक आउटलुक रिपोर्ट के अनुसार भारत के 11%, अ, बढ़ने की संभावना है, इंडियन इकोनॉमी को 11% जो है वो इंक्रीज कर रही है ये रिपोर्ट। और ये रिपोर्ट किसने प्रकाशित की है, तो एशियन डेवलपमेंट बैंक, आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इन्होंने कहा है कि इंडिया जो है वो 2021 के अंत तक जो है वो ग्रो करेगी 11% से, और ऐसा बहुत सारी मीडिया रिपोर्ट्स अभी अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन ने भी बोला था कि इंडिया जो है वो ग्रो करेगी। बहुत अच्छी बात है। और अगर एडीबी की बात करें तो मैंने कल ही आपको पढ़ाया था कि एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 1.5 बिलियन यूएस डॉलर का जो है वो दिया है सपोर्ट, फाइनेंशियल सपोर्ट दिया है इंडिया को, ताकि इंडिया कोविड नाइन्टीन से लड़ सके। और इसने जो है वो अलग-अलग, अ, कंट्रीज़ को, अलग-अलग कॉन्टिनेंट को भी, अ, जो है वो रेटिंग दी है। इन्होंने कहा है साउथ एशिया जो है वो उसकी एक्सपेक्टेशन है 2021 तक के एंड तक 9.5% की ग्रोथ उसमें बोला इन्होंने कि वो करेंगे। और यहीं पर, अ, अ, the growth of the region will moderate 6.6%, अ, जो इन्होंने बोला कि 2022 तक रहेगी। यहीं चाइना और हांगकांग और सिंगापुर और वहीं पे ताइपे जैसे देशों को 2021 में उन्होंने बोला है कि भाई 7.7%, 5.6% ये 22 तक और 7.7% 21 तक, इस तरह की जो इन्होंने बोला है कि हाँ ये जो है क्राइटेरिया, ये जो है वो इकोनॉमी इनकी इस तरह से ग्रोथ कर सकती है। क्लियर है। Next question, recently Union Cabinet approved the agreement signed between Government of India and which government of custom cooperation. हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कस्टम सहयोग पर भारत सरकार और किस सरकार के बीच हस्तां-, हस्ताक्षरित समझौते को मंजूरी दी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यूके गवर्नमेंट, यानी यूनाइटेड गवर्नमेंट, यूनाइटेड किंगडम गवर्नमेंट और इंडियन गवर्नमेंट ने जो है वो फाइनली अप्रूव कर दिया है। किसको अप्रूव किया है? तो इन्होंने अप्रूव किया है customs cooperation and mutual administrative assistant in custom matters. जितने भी इनके सीमा शुल्क सहयोग होंगे, सीमा शुल्क मामले होंगे, उन सभी पर इन्होंने एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। और यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि जब से ब्रिटेन बाहर निकला है तब से, अ, यूरोपियन यूनियन से, तब से बहुत ज़्यादा जो है वो अलग-अलग टाइप के, अ, एमओयू साइन कर रहा है और भी अलग-अलग टाइप की ट्रेड डील साइन कर रहा है, है ना। ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो ये हेल्प क्या करेगी? The agreement will provide a legal framework to share intelligence and information between the Custom department of the two countries. तो कस्टम डिपार्टमेंट आपको पता होगा, सीमा शुल्क विभाग, और ये जो है वो, अ, एमओयू जो साइन किया गया है ये क्या करेगा, इंडिया और यूके के बीच में जितने भी इंटेलिजेंस होंगे कस्टम डिपार्टमेंट के अंदर उनको जो है वो शेयर करेगा। ये और क्या करेगा, it will help to ensure if customs law are abided. ये सुनिश्चित करने में मदद मिलेगी कि सीमा शुल्क उत्पादों का कानून का पालन किया जाएगा। ये सारी चीजें यहाँ पे लिखी हुई हैं और यहाँ पे आपको पढ़ना हो तो पॉज करके पढ़ लीजिएगा। जो इन्फॉर्मेटिव चीज लगी वो मैंने आपको बता दी, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, which of the following has successfully conduct maiden trial of Python 5 air to air missile. तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये Python 5 air to air missile किस कंट्री की है, तो ये है इजरायली कंट्री की। और हाल ही में डीआरडीओ ने इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया है, किसके अंदर लगा के, तो एलसीए तेजस के अंदर इसको एम्बेडेड करके जो है वो इन्होंने, अ, किसने, डीआरडीओ ने सक्सेसफुली इनका ट्रायल लिया है। ये आप देख सकते हैं, ये रही आपकी मिसाइल और ये आपका एलसीए तेजस है, इसके अंदर से ये मिसाइल निकल रही है। तो इसमें जो है वो इनबिल्ड किया है इन्होंने एलसीए तेजस के अंदर, और ये कोई मामूली काम नहीं था, ये बहुत जो है वो क्रिटिकल काम था और इसको जो है डीआरडीओ ने सक्सेसफुली, अ, डन कर दिया है। अब होगा क्या, तो ये जो मिसाइल आप देख रहे हैं इसका नाम है पाइथन 5 और ये एयर टू एयर मिसाइल है, मतलब, अ, हवा से हवा पे मार करने वाली मिसाइल है। और ये एक मामूली मिसाइल नहीं है, ये ऐसी मिसाइल है कि अगर इसको लॉन्च कर, मतलब लॉन्च कर दिया गया, अगर इसको फायर कर दिया गया, तो पहले क्या होता है कि नॉर्मल जो मिसाइलें होती हैं उनको पहले किसी भी एनिमी पे उनको टारगेट करना पड़ता है, फिर उसके बाद उनको वहीं लॉक करना पड़ता है कि हाँ ये टारगेट फिक्स हो गया, आप अब इसको लॉन्च करते हैं। लेकिन इस मिसाइल के अंदर क्या है कि इसको ऐसे ही लॉन्च कर दिया जाएगा, लॉन्च किया जा सकता है। इसराइल ने ऐसी टेक्नोलॉजी इसके अंदर डाली हुई है, मतलब ऐड की हुई है कि इसको ऐसे ही लॉन्च कर सकते हैं और ये कुछ दूरी जाने के बाद अपना टारगेट खुद फिक्स करेगी और फिर वहां पे लॉक करेगी, ठीक है। तो ये पहले तो उसको बताया जाएगा, भाई जाहिर सी बात है ऐसे तो क्या अपने ही जहाजों को मार देंगे ना, तो पहले उसको इंडिकेट किया जाएगा कि ये आपका टारगेट है, लेकिन फिर वो अपने से निकलने के बाद खुद से उस टारगेट को लॉक कर सकती है। ये टेक्नोलॉजी जो है वो इसके अंदर है पाइथन 5 मिसाइल के अंदर, और इसको जो है वो डीआरडीओ ने एलसीए तेजस के अंदर एम्बेडेड किया है, ठीक है। अब इसके बारे में थोड़े से हम बात कर लें तो defence research and development organisation recently test fired a series of missile trials. It included the Derby missile. अब डर्बी मिसाइल क्या है, तो डर्बी मिसाइल पाइथन की, पाइथन की तरह ही है, पहले इसको यूज किया जाता था, लेकिन ये पाइथन से एक वर्जन डाउन है, ठीक है, ये चीज आपको याद रखनी है। The missile were the test fired in Goa and achieved 100% hits. ये बहुत ज्यादा जो है वो सफल साबित हुई है। With this the DRDO announce that the Python 5 air to air missile has been successfully added to the light combat aircraft Tejas. ये आपको पता होना चाहिए, यहाँ पे इंफॉर्मेशन आपको मैंने दे दी है, ठीक है। अब नेक्स्ट स्लाइड देख लेते हैं। तो पाइथन 5 की पूरी इंफॉर्मेशन मैंने यहाँ पे लिख दी हुई है, अगर आप पढ़ना चाहें तो पॉज करके पढ़ लेते हैं। कुछ मैं पढ़ सकते हैं, कुछ मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो है मैं आपको बता दूंगा। It is the fifth generation of Python missile, ये पांचवा संस्करण है, पीढ़ी है पाइथन मिसाइल की। It is an air to air missile built by the Israelis weapon manufacturer Rafael advance defence system. तो मैं आपको बता दूं कि ये जो राफेल आपने पढ़ा होगा ना, राफेल विमान, ये राफेल विमान नहीं, ये राफेल कंपनी है जो कि एक सेकेंड, जो कि सॉरी जो कि आपकी इजरायली कंपनी है और ये आपके डिफेंस इक्विपमेंट और मिसाइलें वगैरह डेवलप करती है। वो जो राफेल विमान था वो द डसॉल्ट एविएशन का था, फ्रांस का, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो दोनों राफेल में कंफ्यूज मत होइएगा, है ना, क्लियर है। चलिए, the Python is currently the most capable air to air missile in the inventory of Israel. तो ये इन्वेंट्री ऑफ इजराइल एक बहुत बड़ी उनकी इन्वेंट्री है, ये आपको पता होना चाहिए, क्लियर है, ओके। और इसको पहली बार जो है वो 2006 में लेबनान वॉर के अंदर जो है वो निकाल दिया, दिखाया गया था और इसने उस टाइम पे ईरान के दो यूएवी यानी अनमैन्ड एयर व्हीकल जो है वो डिस्ट्रॉय किए थे पूरी तरह से, तभी जो है वो लाइमलाइट में आई थी, खबरों में आई थी उस टाइम, ठीक है, ओके, क्लियर है। अगर आपको और कुछ पढ़ना हो तो वीडियो को पॉज करके पढ़ लीजिएगा, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें थी मैंने आपको बता दी, ठीक है। चलिए, रिसेंटली ये सोलर ड्रायर एंड आपका pyrolysis pilot plant has been set up in which of the following cities. हाल ही में निम्नलिखित शहरों में से किस शहर में एक सोलर ड्रायर और पायरोलिसिस पायलट प्लांट जो है वो स्थापित किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चेन्नई के अंदर, ठीक है। और ये करेगा क्या? तो integrated solar dryer and pyrolysis pilot plant will help smart cities transform urban organic waste into biochar and energy. तो ये इस तरह का काम करेगा। Integrated solar dryer and pyrolysis project inaugurated in Chennai. The inaugurated integrated solar dryer and pyrolysis plant project focusing on urban waste management, जो आपका uh, एक तरह से आप बोल सकते हैं शहरी अपशिष्ट प्रबंधन, जो भी कचरा वगैरह होता है, है ना, हैज बीन इनॉग्रेटेड। और इसको जो है इनॉग्रेशन किसका किसने किया है? तो के जे श्री राम जो कि डायरेक्टर है C S I R central C S I R central leather आपका रिसर्च इंस्टीट्यूट, इन दोनों ने मिलकर जो है वो इसका जो है इनॉग्रेशन किया है, ठीक है। केंद्रीय आपका चमड़ा अनुसंधान संस्थान और उसके अलावा सी एस आई आर इसने इनॉग्रेशन इसका किया है, ये आपको पता, ठीक है, ओके, क्लियर है। आज का जो लेक्चर था यहीं तक था। अगर आपको लेक्चर जो है वो हेल्पफुल लगता है तो जल्दी से लेक्चर को लाइक कर दीजिए। अब चलते हैं आज का जो होमवर्क का क्वेश्चन है आपका उसकी तरफ, ओके। तो ये रहा आपका होमवर्क का question. Recently which country has named its first Mars rover as Zhurong after a traditional fire god. हाल ही में किस देश ने एक पारंपरिक अग्नि देवता के नाम पर अपने पहले मंगल रोवर का नाम जुरोंग रखा है? ये आपका क्वेश्चन है आज का होमवर्क का। उसके अलावा इंपॉर्टेंट डेज में देख लें तो इंटरनेशनल डांस डे है आज और इसको रिकॉग्नाइज किया गया था यूनेस्को के द्वारा, ये आपको पता होना चाहिए। और हर बार उनतीस अप्रैल को मनाया जाता है। ऑब्जर्वेशन इसका ऑल यूएन मेंबर्स के द्वारा किया जाता है। इंटरनेशनल डांस डे है आज, ठीक है।
चलिए, तो आई होप ये सेशन आपको हेल्पफुल लगा होगा। कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, उसका आंसर आपको किया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। आज 29 तारीख है, कल 30 तारीख है और कल से ही ये लेक्चर जो है वो फिनिश कर दिया जाएगा, क्योंकि भाई दो दिन से जब से मैंने आपको बोला है कि इस लेक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, आपने और उसकी व्यूअर्स जो है डाउन कर दिए। और कोई नहीं, अगर आपका सपोर्ट नहीं है इस लेक्चर को तो हम इस लेक्चर को बंद कर देंगे। कल लास्ट लेक्चर होगा ये। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा। Thank you so much, have a nice day, good bye.